Hello everyone, welcome back to the channel. आशा करती हूँ कि मेरे सारे फ्रेंड बहुत ही अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे। और बताइएगा कि आप लोगों के वहाँ पे थोड़ा-सा समर स्टार्ट हुआ है कि नहीं। यहाँ पे भी थोड़ा-थोड़ा जो ठंडा है अब कम हो रहा है और थोड़ा-थोड़ा लाइक स्प्रिंग महसूस हो रही है और सारे जो स्नो थे ना अब धीरे-धीरे मेल्ट हो रहे हैं और वेदर थोड़ा-सा अच्छा हो रहा है। तो यहाँ पे वेदर बहुत ही पॉजिटिविटी देती है। अगर बहुत ज़्यादा लाइक क्लाउडी रहे तो मन अच्छा नहीं लगता है, बट अभी वेदर धीरे-धीरे अच्छा हो रहा है ना, तो काफ़ी अच्छी लग रही है और पॉजिटिविटी आ रही है धीरे-धीरे। समर आ रहा है तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो अभी दिन का स्टार्ट करते हैं वार्म वाटर से। और मैं थोड़ा-सा यहाँ पे फर्स्ट मील जो शुरू करी हूँ, यहाँ पे वार्म वाटर ली हूँ और थोड़ा-सा कैश्यू नट्स ली हूँ और बस स्टार्ट करूँगी दिन का स्टार्ट। सो मैं यहाँ पे आलमंड्स नहीं लेती हूँ, मैं यहाँ पे थोड़ा-सा कैश्यू नट्स ली हूँ। और आज मेरा पार्टनर है अनिरुद्ध, जो कि मैं उसके साथ आज घर पे ही थोड़ा-सा वॉकिंग कर रही हूँ और मैं थोड़ा-सा यूट्यूब में वीडियो देख के करी हूँ, तो काफ़ी अच्छा है। अगर आप भी करना चाहे तो ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा-सा विंटर प्लेस है तो बाहर वॉक करना थोड़ा यहाँ पे अभी प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि चारों तरफ स्नो है, वाटर है, जो काफ़ी स्लिपरी हो जाते हैं और ब्लैक आइज हो जाते हैं। तो आज हम लोगों ने सोचा कि चलो घर पे करते हैं और मैंने टीवी में एक यूट्यूब वीडियो लगा दी है जिसे देख के हम लोग फॉलो कर रहे हैं और ये वीडियो काफ़ी अच्छा है। मैं रिकमेंड करूँगी कि अगर आप भी इस तरह का वॉक करना चाहते हैं घर पे तो ये वीडियो देख के कर सकते हैं। काफ़ी मोटिवेटिंग है और काफ़ी अच्छा लगता है। सो, आज तो मेरा पार्टनर है अनिरुद्ध, तो उसके साथ काफ़ी मज़ा आ रहा है करने के लिए। उसने बोला कि चलो मम्मी मैं भी तुम्हारे साथ करता हूँ। तो आज वीकेंड है, कुछ ज़्यादा काम नहीं है, तो हम लोगों ने सोचा कि चलो साथ में करते हैं। और अभी थोड़ा-सा हम लोग एक्सरसाइज ऐसे ही कर रहे हैं और एक्सरसाइज में भी मज़ा आता है। वो मुझे बता रहा था ऐसे ऐसे करो, उसके जिम में होता है इस तरह का एक्सरसाइज। तो अभी हम लोग इस तरीके से बॉल खेल रहे हैं, ये भी एक तरह का एक्सरसाइज है, आपका मन भी अच्छा लगेगा और बच्चे भी खुश हो जाते हैं इस तरीके की एक्टिविटी करने से। तो हम लोग बस <laughs> इसी तरीके से छोटे-मोटे एक्टिविटी कर रहे हैं जो हमारा भी मन थोड़ा-सा अलग हो जाता है बच्चों के साथ।
घर।
हाँ?
Good.
Show your muscles.
Um, uh, my muscle are in crazy.
देखिए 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 छोटको देखिए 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 दे वाला कर। How was that?
Good.
Hmm? Hmm?
Awesome and cool.
Hmm.
Yeah.
Say bye.
Bye.
So so, अभी ब्रेकफास्ट स्टार्ट करते हैं बनाना और ब्रेकफास्ट में मैं सिंपली, um, पोहा बना रही हूँ। इसको थोड़ा सा अलग ट्विस्ट देंगे और खाने में बहुत यमी होता है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा मस्टर्ड, थोड़ा सा, उम, अ, मिर्चा और कड़ी पत्ता डाली हूँ। इसमें ऑनियन डाल के थोड़ा सा फ्राई किया है और थोड़ा सा हल्दी नमक, अ, डाला है। मीनवाइल थोड़ी देर में मैं इसमें टोमेटो चॉप किया हुआ डाल रही हूँ और ये जो है, अ, सोया सॉस वो एक ट्विस्ट है जो डाली हूँ और थोड़ा सा मटर ऐड की हूँ। तो बस हमारा पोहा जो है रेडी हो जाएगा। ज़रूर एक बार सोया सॉस डाल के देखिएगा, बहुत यमी लगता है। और एट the end मैं इसमें डाल रही हूँ, अम, अ, कैश्यू नट्स। तो इससे इसका फ्लेवर जो है धनिया पत्ता डालने से बहुत ही यम्मी बन जाता है। और फिर इसमें डालेंगे, अ, नींबू का रस। जब गैस का फ्लेम हम लोग बंद कर देंगे तो गर्मा गर्म जो पोहा है रेडी हो जाएगा और बहुत ही यम्मी लगता है ये पोहा। ज-, अगर हम इसमें सोया सॉस डालते हैं तो ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे, अ, ब्रेकफास्ट ले लेती हूँ 8:30 तक। तो मैं अराउंड यहाँ पे, अम, 11 ओ क्लॉक में कोकोनट वाटर ले रही हूँ। आप यहाँ पे कोई भी ड्रिंक ले सकते हैं, नींबू पानी ले सकते हैं। और इस टाइम में, अ, हमें, अ, ये वाला, अगर हम कोई भी ड्रिंक लेते हैं बहुत अच्छा रह-, रहता है, हमें हाइड्रेटेड करता है। अगर आप कोई भी अदर ड्रिंक नहीं लेना चाहते हो तो आप सिंपली वाटर भी ले सकते हो। तो, अ, बस एट the mean time मैं यहाँ पे लंच की प्रिपरेशन कर रही हूँ। यहाँ पे मैं लौकी बना रही हूँ और श्रिम्प के साथ। सो, लौकी बहुत ही अच्छा है वेट लॉस के लिए। तो मैं यहाँ पे आलू लौकी की सब्ज़ी डाल रही हूँ विद श्रिम्प। अगर आप वेजिटेरियन हो तो ये श्रिम्प स्किप कर सकते हो, इसके, आ, इसे हटा के आप, आ, इसमें चना दाल डाल सकते हो, बहुत अच्छा रहता है। तो मैं सबसे पहले जो श्रिम्प है इसे, अ, फ्राई कर ले रही हूँ। ऑयल में मैंने, अ, श्रिम्प को हल्दी नमक डाल के बस थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। यहाँ पे तो कुक्ड ही मिलता है, लाइक, अम, ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं रहती है फ़िश को। तो बस इससे हम लोग थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और थोड़ा सा मैं इसी, अ, पैन में थोड़ा सा पचफोरन डाल के जो, अम, चॉप किया हुआ लौकी था, इसे इस तरीके से मैं डाल दूँगी और बस इसे थोड़ी देर के लिए हम लोग फ्राई करेंगे। तो अब मैं इसमें जो आलू है वो भी बचा हुआ आलू, कटा हुआ आलू इसमें डाल दूँगी और इस तरीके से हम लोग अराउंड फाइव टू टेन मिनट्स तक हम लोग फ्राई करेंगे। तो जब लगे कि थोड़ा सा फ्राई हो गया है, इसमें हम लोग ग्रेटेड किया हुआ जिंजर डालेंगे और बस इसे मिक्स करेंगे। इसमें हम लोग थोड़ा सा हल्दी और धनिया पाउडर ऐड करेंगे। तो फिर उसके बाद थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और अगर आप मिर्चा पाउडर ऐड करना चाहते हो तो इसमें डाल सकते हो। बस मसाले को इस तरीके से फ्राई कर लेना है। तो देखिए बहुत अच्छी तरीके से जो मसाला है भुन चुका है और अब हम लोग इसमें डालेंगे श्रिम्प को। और जो श्रिम्प है हम लोगों ने फ्राई कर लिया था। तो ये जो सब्ज़ी है बहुत अच्छा है, गर्मी के टाइम में ये सब्ज़ी बेस्ट रहता है, तो श्योरली एक बार ट्राई कीजिएगा। और बस आम, हम लोग जो श्रिम्प है जो हम लोगों ने फ्राई कर लिया था इसमें ऐड कर लेंगे और अच्छी तरीके से हम लोग इसमें मिक्स कर देंगे। और ये सब जो फ़िश हम लोग खाते हैं ना उसमें बहुत अच्छा ओमेगा फैट रहता है जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहता है। तो देखिए अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद हम लोग थोड़ा सा पानी ऐड करके हम लोग ढक करके रख देंगे और ये जो सब्ज़ी है बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो देखिए बिल्कुल जो सब्ज़ी है अच्छी तरीके से रेडी हो गया है और ये श्रिम्प के साथ इसका बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन रहता है। अगर आप वेजिटेरियन हो तो इसमें आप श्रिम्प की जगह थोड़ा सा चना दाल ऐड कर सकते हैं, इससे भी सब्ज़ी बहुत। नेक्स्ट मैं बना रही हूँ श्रिम्प जो कि हम लोग बंगाली स्टाइल में बना रहे हैं। इसमें मैं श्रिम्प को थोड़ा सा हल्दी नमक डाल के फ्राई कर ले रही हूँ और ये यूजुअली हम लोग राइस के साथ खाते हैं। तो दोपहर का टाइम है, लंच टाइम है, तो मैं श्रिम्प बना रही हूँ और श्रिम्प भी हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहता है, इसमें ओमेगा फैट्स रहते हैं। सो बस हमें इस तरीके से सौटे कर लेना है और इसे निकाल लेना है। बहुत अच्छी बनती है। तो अब नेक्स्ट हम लोग बनाएंगे थोड़ा सा फ़िश। तो यहाँ पे मैं तेल में थोड़ा सा कलौंजी ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा कटा हुआ हरी मिर्ची ऐड कर रही हूँ। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ अनियंस और अनियंस को हम लोग इस तरीके से फ्राई करेंगे और थोड़ा सा सौटे करेंगे। तो बस इसमें जब ऑनियंस सौटे हो गया तो इसमें मैं थोड़ा सा टमाटो ऐड कर दूंगी। और देखिए इसमें मैं अराउंड एक tablespoon mustard paste add कर रही हूँ और हम लोग इसमें फ्राई करेंगे। थोड़ा सा हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और ये जो करी, ये जो फ़िश के लिए जो मसाला है बिल्कुल रेडी हो जाएगा।
सो, देखिए ये जो मसाला है बिल्कुल रेडी हो गया है। तो मैं एट द मीन टाइम यहाँ पे जो श्रिम्प हमने थोड़ा सा फ्राई कर लिया था वो ऐड कर रही हूँ। और बस ये बंगाली स्टाइल है तो बंगाली रेसिपीज़ आपको देखने को मिलेगी मेरे चैनल में। तो बस लंच रेडी हो गया है। थोड़ा मैंने चावल लिया है, दाल लिया है और थोड़ा सा लौकी की सब्ज़ी और थोड़ा सा श्रिम्प जो जो कि मैंने मस्टर्ड से बनाया था। तो RUJUTA DIWEKAR हमेशा कहती है कि आपको इस तरीके से प्रॉपर एक लंच करना है, टाइमली करना है, जो कि मैं अराउंड 1 पीएम तक कर लेती हूँ। तो इसके बाद मैं अराउंड टू थर्टी तक मैं ये एक ऑरेंज ले रही हूँ। वो कहती है कोई भी सीजनल फ्रूट हमें मिड मॉर्निंग स्नैक्स के जैसे लेना है। तो मैं इस टाइम में एक ऑरेंज ले रही हूँ। अभी तो विंटर है और अच्छा भी रहता है। सो, यहाँ पे अराउंड फाइव ओ क्लॉक में मैं ले रही हूँ मखाने, जो कि मैंने थोड़ा सा सॉटे कर लिया है। और इस टाइम में हमें ज़रूर एक थोड़ा सा कुछ लेना चाहिए क्योंकि ये एक क्रैशिंग लेवल है जो कि हम लोग चाहे ना चाहे आ, कुछ उल्टा फुल्टा खा लेते हैं। तो इस टाइम में आपको कुछ ना कुछ लेना ही है। आप चाहे आप यहाँ पे एग ले सकते हो, बॉयल एग ले सकते हो या तो कुछ नट्स ही लो, बट इस टाइम में एक हेल्दी ऑप्शन आपको रखना ही है, एक हेल्दी चीज़ आपको खाना ही है। सो, अभी एट ओ क्लॉक बज रहे हैं और मैं अपना डिनर कर ले रही हूँ। मैंने पराठा और आलू गोभी की सब्ज़ी मैंने यहाँ पे लिया है और मैंने कोई भी अननेसेसरली चीज़ें नहीं खाई है। तो आज का जो आ, मेरा जो डाइट प्लान है बहुत अच्छा रहा है और आ, बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने फॉलो किया है। तो चलिए वीडियो एंड करते हैं। होप करती हूँ कि आपने वीडियो एंजॉय किया होगा। सो, अगर एंजॉय किया है तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। So that's it for today everyone, see you in my next video. तब तक खुश रहिए, अच्छे रहिए और अपना खूब सारा ध्यान रखिए। Bye bye.